Question number 15, the length of a rectangle exceeds its breadth by 7 centimeter. If the length is decreased by 4 centimeter and the breadth is increased by 3 centimeter, the area of the new rectangle is the same as the area of the original rectangle. Find the length and the breadth of the original rectangle. हमको क्या करना है इस क्वेश्चन में, बस इतना बताना है कि लेंथ क्या है, ब्रेथ क्या है, किसकी, रेक्टेंगल की। आप इतना तो जान, जानते ही होंगे कि रेक्टेंगल में जो छोटी वाली साइड है उसको बोलते हैं ब्रेथ, और जो ये वाली लंबी वाली साइड जो है उसको बोलते हैं लेंथ। अगर मैं कहूँ इसका एरिया निकालो तो आप ये भी जानते हैं कि लेंथ की मल्टीप्लाई ब्रेथ से कर दो। अगर इतनी बात आपको पता है तो ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है। तो देखो इसने हमसे कहा कि लेंथ और ब्रेथ बताइए रेक्टेंगल की, तो हम क्या करते हैं वही निकालने की कोशिश करते हैं। आप सबसे पहले लिखो सॉल्यूशन और यहाँ से पढ़ो। देखो the length of the, the length of a rectangle exceeds its breadth by 7 centimetre. तो आपको सबसे पहले ब्रेथ लेट करनी पड़ेगी, ब्रेथ ऑफ द रेक्टेंगल, और मैं कहता हूं इसको एक्स सेंटीमीटर। तो लेंथ का क्या होगा, लेंथ इससे कितनी ज्यादा है, देखो लेंथ ऑफ द रेक्टेंगल क्या हो जाएगा, इससे कितनी ज्यादा है, देखो 7 centimetre. The length of the rectangle exceeds its breadth by 7 centimetre. तो जो ब्रेथ है उससे 7 ज्यादा है, कौन, लेंथ। ठीक है, अब कुछ बात और कह रहा है कि if the, if the length is decrease by 4 centimetre and the breadth is increase by 3 centimetre, तो ये कंडीशन लगाते हैं हम। ये कह रहा है इस रेक्टेंगल में अगर ब्रेथ को इंक्रीज कर दिया जाए 3, मतलब ये चौड़ा कर दिया जाए, और लेंथ को थोड़ा कम कर दिया जाए, तो जो एरिया है वो सेम रहता है। ठीक है, देखो कह रहा है कह रहा है the area of the new rectangle is the same as the area of original. मतलब इस क्वेश्चन में एक चीज सेम है कि एरिया दोनों के सेम आएंगे, इस वाले रेक्टेंगल का और न्यू वाले का। तो मैं न्यू वाले के डायमेंशन लिख लेता हूं। न्यू रेक्टेंगल के साथ क्या होता है वो समझिए। न्यू रेक्टेंगल के साथ ये होता है कि length is decrease by 4 centimetre. जो इसकी लेंथ है वो कितनी कम हो जाती है, 4 सेंटीमीटर। पहले लेंथ कितनी थी, पहले थी ये एक्स प्लस सेवन थी, लेकिन अब कम हो जाती है, इससे कम हो जाती है कितनी, कितनी कम होती है, 4। तो इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, एक्स प्लस थ्री। क्यों? क्योंकि प्लस माइनस माइनस सेवन में से 4 गए, 3 बचा। तो अब लेंथ ये हो जाती है न्यू वाले की। न्यू रेक्टेंगल के साथ ऐसा होता है। ब्रेथ के साथ क्या होता है, ब्रेथ के साथ ये हो जाता है कि breadth is increase by 3 centimetre. पहले ब्रेथ कितनी थी, एक्स थी, अब कितनी इंक्रीज हो जाती है, 3 हो जाती है। समझ गए? तो इसके साथ ऐसा कुछ होता है।
अब देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि the area of the new rectangle is the same as the area of original rectangle. दोनों एरिया को आप इक्वल रख दें, मतलब area of original rectangle equal है किसके? एरिया ऑफ न्यू रेक्टेंगल के। कहां लिखा है? यहां देखो, कह रहा है the area of the new rectangle is the same as area of original rectangle. ये न्यू रेक्टेंगल कौन सा है? ये वाला। अगर मैं इसका एरिया निकालूं तो न्यू वाले का क्या होगा? लेंथ इंटू ब्रेथ, बताया था ना, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है। तो आप x प्लस थ्री की मल्टीप्लाई किससे करोगे? X प्लस थ्री से। क्यों? क्योंकि दोनों डायमेंशन सेम है, दोनों की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, ये आएगा। तो इसको सॉल्व करके हमें क्या मिलेगा? एरिया। इसी तरीके से एरिया ओरिजिनल का निकालो तो उसमें भी क्या होगा? लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। तो लेंथ कितनी है? X प्लस सेवन। इसकी मल्टीप्लाई किससे करनी पड़ेगी? ब्रेथ से, जो कि एक्स है। अब इसको अगर मैं सॉल्व कर देता हूं तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखो इस ब्रैकेट की एक्स से मल्टीप्लाई करनी है तो इस एक्स की इससे भी मल्टीप्लाई होगी, इस एक्स की इससे भी होगी। तो एक्स की पहले एक्स से करते हैं तो एक्स की पावर टू हो जाएगा, एक्स की सेवन से करोगे तो प्लस का सेवन एक्स। इक्वल को मैंने ऐसे ही लगा दिया, इसकी मल्टीप्लाई इससे करनी है, पीछे के चैप्टर्स में बहुत किया हमने। तो पहले एक्स लिखेंगे और फिर ब्रैकेट एक्स प्लस थ्री, फिर प्लस का थ्री लिखोगे और फिर ब्रैकेट एक्स प्लस थ्री। अब देखो एक्स स्क्वायर ऐसे ही रहा और सेवन एक्स ऐसे ही रहा। एक्स की एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स स्क्वायर, एक्स की थ्री से करोगे तो प्लस का थ्री एक्स, थ्री की एक्स से करोगे तो प्लस का थ्री एक्स और थ्री की थ्री से करोगे तो प्लस का nine. X square as it is, seven x as it is, x square as it is, इन दोनों को ऐड कर सकते हैं क्योंकि लाइक टर्म्स हैं ये हमारी। तो three x plus three x कितने हो गए? सिक्स एक्स और प्लस का नाइन। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, क्योंकि बोथ साइड इक्वल चीज़ है तो हम कट कर देते हैं, सिंबल सेम होनी चाहिए। तो seven x as it is रहा, प्लस का सिक्स एक्स इक्वल के इधर आएगा तो माइनस का six x equals to nine. Seven x में से सिक्स एक्स गए तो सिर्फ एक एक्स बचा जो कि है नाइन। तो एक्स की वैल्यू हमारी नाइन सेंटीमीटर आ गई है, ठीक है। लेकिन एक्स था क्या? एक्स था हमारा क्या? ब्रेथ। तो ब्रेथ हमारी नाइन सेंटीमीटर आ गई है और लेंथ इससे सेवन ज़्यादा थी, तो नाइन से कितनी ज़्यादा है? सेवन। तो कितनी हो जाएगी? Nine plus seven sixteen centimetre. समझ गए? दो चीज़ें आ गई हैं, ब्रेथ हमारी नाइन है, लेंथ हमारी सिक्सटीन है। तो आप आंसर में लिख दोगे कि जो ब्रेथ है वो कितनी है रेक्टेंगल की? नाइन सेंटीमीटर, और लेंथ जो है वो कितनी है? वो है सिक्सटीन सेंटीमीटर। यही हमारा क्या है आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।